मैं Babita Tyagi ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि कल मैंने कहा था कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास लेके मैं आपके सामने आई हूँ, और वो क्लास सिर्फ क्लास नहीं है, वो क्लास एक ऐसी, ये मान लीजिए एक ऐसे इंसान के बारे में आज बातचीत करेंगे जिसका कि नमन करना चाहिए हर इंडियन को, क्योंकि इंडिया की आज़ादी में अगर सबसे बड़ा योगदान किसी ने दिया है भारत से बाहर रहकर भी, तो वो है महान क्रांतिकारियों की विचारधारा रखने वाले सुभाष चंद्र बोस। आज इन्हीं को एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के रूप में कवर करेंगे कि उनकी क्या योगदान रहा, क्या देन रही समाज में। आज मैं और आप जो मिल बैठ के बातें कर पा रहे हैं और आज़ाद भारत में जो हम सांस ले रहे हैं, इसमें बहुत बड़ा योगदान दिया सुभाष चंद्र बोस ने, बहुत बड़ा योगदान। और कितनी अजीब बात है कि हमारी एनसीईआरटी की किताबों ने भर दिए चैप्टर्स, दुनिया भर के लेसन्स गांधी के ऊपर, नेहरू के ऊपर। अच्छी बात है, लिखना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, बड़े नेता थे, लेकिन बहुत रेयर कोई किताब ऐसी है एनसीईआरटी में तो मुझे नहीं याद पड़ता कोई ऐसा चैप्टर मैंने पढ़ा हो किसी भी स्तर पर, चाहे वो मैं पहली से बात करूं या बारहवीं तक की, जहां सुभाष चंद्र बोस को as a national hero represent किया गया हो। यानी ये कड़वी सच्चाई है कि भारत की सरकारों ने और किताबों ने, सरकारें तो सरकारें, किताबों ने भी सुभाष चंद्र बोस को दिमाग से, समाज से और इंडियन यूथ के मन से हटाने की पुरजोर कोशिश रखी हमेशा से। और आज तक उस व्यक्तित्व के स्वामी का हम कहीं-कहीं जो थोड़ा बहुत मिल जाता है उसको पढ़ के कुछ पता लगा पाते हैं। और बहुत दुख की बात है कि इतनी बेहतरीन पर्सनालिटी के जो व्यक्ति थे उनके बारे में हमारा यूथ नहीं जानता है, बच्चे नहीं जानते हैं। जबकि कायदा ये होना चाहिए था कि सुभाष चंद्र बोस को स्कूल लेवल से इंट्रोड्यूस किया जाता, क्योंकि उनका जो योगदान है ना वो कांग्रेस पार्टी से अलग होके, एक संस्था से अलग होके भी उस आदमी ने देश के लिए इतना कुछ किया कि कभी अपनी लाइफ के बारे में सोचा ही नहीं, ना अपने परिवार के बारे में, ना अपनी माँ बाप के बारे में, ना अपनी फैमिली के बारे में। तो ऐसे इंसान का तो हम कितना भी कुछ भी, मैं कितने ही लेक्चर्स दे लूँ, कोई कितनी ही चीज़ें लिख दे, लेकिन ऐसे लोगों का कर्जा हम कभी उतार नहीं सकते। और कितनी शर्म की बात है कि ऐसे लोगों के बारे में ना पढ़ा जाता ना पढ़ाया जाता। मैंने कभी नहीं कहा कि मेरी इस क्लास को शेयर करना, कभी नहीं। मैंने 60 प्लस वीडियोस डाली हैं, लेकिन मैं आज ये कहती हूँ कि इतनी बातों को जो लोग भी सुने वो कम से कम अपने से छोटों को जो अब पढ़ रहे हैं उन तक ये बातें ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि ऐसे क्रांतिकारियों की, ऐसे लोगों की बातें पता होना बहुत ज़रूरी है। जैसे अच्छा पढ़ेंगे, अच्छा सुनेंगे तभी तो अच्छे बनेंगे। और इतने बेहतरीन व्यक्तित्व के जो स्वामी रहे हैं उनके बारे में जो कुछ चीज़ें मैं इकट्ठी कर पाई, जो मुझे लगता है हर एक इंडियन को पता होनी चाहिए, उनको आज हम जानेंगे। तो सुभाष चंद्र बोस एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट, जीनियस स्टूडेंट के रूप में जिनको जाना जाता था जब ये स्कूल कॉलेज में थे।
आ, इनके पिताजी जाने माने वकील थे, फेमस बहुत, उस टाइम में एक बड़ा खानदान, मतलब ये मान लीजिए कि उस टाइम के अमीरी के घर में जन्म हुआ था सुभाष चंद्र बोस का। आ, ये जन्मे थे 1897 में, 23 जनवरी, 23 जनवरी 1897 इनका बर्थडे था। और उस दिन आ, ये मान लीजिए कि इस देश की आज़ादी के लिए लड़ने वाले सबसे बड़े क्रांतिकारी लीडर्स में जिनका नाम लिया जाना चाहिए, उनका जन्म हुआ था। और बहुत सारे लोग अपना आइडियल मानते हैं भगत सिंह को और सुभाष चंद्र बोस को। भगत सिंह बहुत यंग एज में ही कांग्रेस से अपना पल्ला झाड़ चुके थे, लेकिन सुभाष वो हैं जिन्होंने लंबे टाइम तक कांग्रेस का साथ दिया और उसके पैरेलल जब काम किया तो एंटी होके नहीं किया, हमेशा ये माना कि मुझे कांग्रेस का ही लक्ष्य प्राप्त करने में हमेशा योगदान देना है। तो सुभाष चंद्र बोस जब जन्मे थे तो बहुत अमीर खानदान में थे, पिताजी बड़े जाने माने वकील थे। उड़ीसा जो आज है ना ओडिशा, इसका शहर पड़ता है कटक, कटक में इनका जन्म हुआ, लेकिन उस टाइम पर बंगाल, बिहार, उड़ीसा एक थे, तो इसलिए कहते हैं कलकत्ता का रईस परिवार था। तो कलकत्ता के एक अमीर खानदान में इनका जन्म हुआ। इनकी माँ थी प्रभावती देवी, पिताजी और माँ, मतलब बहुत अच्छा परिवार था, खाता पीता, कोई किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। बहुत पहले टाइम में जब इंडिया में लोगों के घर साइकिल नहीं थी और अगर कभी किसी के घर साइकिल आ जाती तो पूरे गांव के गांव उमड़ पड़ते थे कि साइकिल आई है, साइकिल आई है। उस टाइम पर इनके घर में कार हुआ करती थी। तो आप इमेजिन कीजिए कि कितने अमीर, अच्छे खाते पीते घर को ये बिलोंग करते थे। अच्छा, टेक्निकल टीम थोड़ा इशारा कर रही है, वो कह रहे हैं कुछ टेक्निकल फॉल्ट्स आ सकते हैं यूट्यूब पर। आज दिन में भी परिमल सर की क्लासेस में भी कुछ फॉल्ट रहे थे जिस कारण क्लास को डाइवर्ट करना पड़ा। तो वो मुझे कह रहे हैं पहले ही मैं इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर ये क्लास बीच में अटक जाती है, रुक जाती है, तो आप इसको फेसबुक पे भी लाइव देख सकते हैं। हो सकता है एक दो मिनट में ये कुछ इश्यूज चल रहे हैं। आज इंटरनेट में इशू था, मेरे खुद के बेटे की जो स्कूल से क्लासेस चल रही थी, आज तीन की जगह एक ही क्लास चली, दूसरी में अटकी, फिर तीसरी चली ही नहीं। तो इंटरनेट का इशू अगर होता है इस तरह का यूट्यूब पे, तो आप फेसबुक पेज पे चले जाइएगा, ICS coaching centre Facebook page पे, ठीक है। और आशा करते हैं नहीं हुआ तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ भी पढ़ लेना, वहाँ भी पढ़ लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम बातचीत कर रहे हैं इस देश के नामी गिरामी बहुत बेहतरीन एक ऐसी शख्सियत की जिसका कि बहुत बड़ा योगदान है भारत की आज़ादी में। तो माँ बाप अच्छे खाते पीते खानदान में जन्मे, इंटरेस्ट था स्टार्टिंग से अच्छी चीज़ों को पढ़ने का और जानने का। महज पंद्रह साल की उम्र में अपना, जिनको ये आइडियल मानते थे ना, देखो बच्चों जितने स्टूडेंट मुझसे जुड़े हैं, आप एक चीज़ मान के चलो कि आप लाइफ में ना हर आदमी किसी ना किसी को अपना आइडियल मानता है। अब जिसको हमने आइडियल माना वो कैसा है, उसका हंड्रेड परसेंट प्रभाव हमारे ऊपर पड़ेगा। ये सबके साथ है, आपके साथ, मेरे साथ। हम जिस आदमी को, जिस किसी को, अपने टीचर को या कोई अपना आ, कोई गली मोहल्ले नुक्कड़ में, कोई आपके स्कूल में, कॉलेज में, हम किसी ना किसी के जैसा बनना चाहते हैं। और जब हम उस जैसा बनना चाहते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी चीज़ें हमारे अंदर भी उस जैसी आ जाती हैं। तो इन्होंने बहुत यंग एज में अपना आइडियल मान लिया आ, बहुत यंग एज थी, पंद्रह साल, तब बहुत सारी किताबें पढ़ डाली जो लिखी गई थी स्वामी विवेकानंद के ऊपर। तो स्वामी विवेकानंद जो इंडिया में एक बहुत बड़ी हस्ती थे, जो शिकागो अमेरिका तक गए थे और जिनका डंका बजा था पूरे यूरोप में उनके ज्ञान का, उनको अपना आइडियल मान लिया सुभाष चंद्र बोस ने और अरविंदो घोष को, जिन्होंने साउथ में एक आश्रम की भी स्थापना की थी। और महज पंद्रह साल में इन्होंने बहुत सारी किताबें पढ़ ली उनसे जुड़ी, विवेकानंद जी से जुड़ी हुई। तो धीरे धीरे फिर इनका इंटरेस्ट बनता चला गया। पढ़ाई एक ऐसी चीज होती है, अगर आप एक बार इंटरेस्ट आ गया ना तो फिर पढ़ाई से उठने का मन नहीं करता। और यही हुआ सुभाष चंद्र बोस के साथ। यूनिवर्सिटी में जब ये गए तो कहते हैं कलकत्ता यूनिवर्सिटी में उस टाइम पे ये सेकेंड टॉपर थे, बीए फिलोसफी में इन्होंने पढ़ाई की और सेकंड टॉपर रहे यूनिवर्सिटी के, यानी पढ़ाई में काफ़ी इंटेलिजेंट थे। अब इंटेलिजेंट बच्चे से ना माँ बाप की आशाएं भी ज़्यादा जुड़ जाती हैं। इनके पिताजी पेशे से वकील थे, घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी, तो इच्छा हुई कि साधन है, सब कुछ है, बेटा लायक भी है और भगवान की देन दिमाग भी तेज़ है, तो क्यों ना इसको इंडियन सिविल सर्विसेज में डाल दिया जाए। उस टाइम पे Indian civil services, in fact आज के टाइम पर भी इससे बढ़िया इंडिया में कोई नौकरी नहीं मानी जाती, क्योंकि आज भी यूपीएससी अगर कोई क्लियर करता है, आईएएस अगर कोई बनता है, तो इंडिया में उससे बड़ी सरकारी नौकरी नहीं है। आईसीएस आज जो आईसीएस इसको मैं बोल रही हूँ, ये उस टाइम पर इंडियन सिविल सर्विसेज थी। तो इंडियन सिविल सर्विसेज में जाने का मतलब था कि आप बहुत इंटेलिजेंट हैं। आज भी इंटेलिजेंट माने जाते हैं, उस टाइम पे ज़्यादा इंटेलिजेंट क्यों थे? क्योंकि उस टाइम पर ये एग्जाम बहुत टफ माना जाता था। टफ आज भी है, लेकिन आज ऑप्शन है हिंदी में पेपर दे दो, इंग्लिश में दे दो। उस टाइम ये ऑप्शन नहीं था। उस टाइम एग्जाम पूरी तरह से इंग्लिश में कंडक्ट किया जाता था और इसमें ना अंग्रेज जानबूझ के पेपर ऐसा डिजाइन करते थे, इतना टफ बनाते थे कि अंग्रेज ही, उन्हीं के बच्चे इस पेपर को पास करें। अपने बच्चों को वो मेंटली स्टार्टिंग से प्रिपेयर करते थे। वो जैसे बारह पंद्रह के होते कि तुम्हें आ, सिविल सर्वेंट बनना है, तुम्हें सिविल सर्वेंट बनना है, ये बहुत अच्छी नौकरी है, ऐशो आराम की नौकरी है। तो इस कारण से उनके बच्चे पाँच पाँच सात सात साल तक लगातार पढ़ते जाते, पढ़ते जाते, पढ़ मतलब फोकस्ड होकर तैयारी करते। इंडियंस का क्या था, इतनी मार पड़ती थी, इतना बुरा हाल था, इतना एक्सप्लॉयटेशन था, पढ़ाई लिखाई से हम वैसे ही दूर रहा करते थे। कुछ लोग पढ़ते थे, वो भी अंग्रेजों की बराबरी नहीं करने का इमेजिन कर पाते थे। सुभाष चंद्र बोस वो इंडियन हैं जिसने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया। जब इनके पिताजी ने कहा कि बेटा मेरा सपना है कि तुम भाई इंटेलिजेंट हो, हमारे घर में पैसे की कोई कमी नहीं है, तुम जाओ तैयारी करो और तुम सिविल सर्वेंट बन के दिखाओ। तो इन्होंने नाइनटीन नाइनटीन में अपने पिताजी की इस बात को एज चैलेंज एक्सेप्ट किया और उन्नीस सौ उन्नीस में ये यहाँ से लंदन चले गए और वहाँ पे एक साल रहकर इन्होंने पेपर भरा और एक साल तैयारी की। और अगले साल नाइनटीन ट्वेंटी में जब इस पेपर का रिजल्ट आया, लिस्ट लगी, तो उस लिस्ट में फोर्थ रैंक पर लिखा हुआ था सुभाष चंद्र बोस का नाम। ये बहुत बड़ी बात है। आज भी यूपीएससी टॉपर्स को लोग भगवान की नज़रों से देखते हैं कि उन्होंने पता नहीं क्या कर दिया, जो सच में टॉप करते हैं। कुछ लोग तो नकली भी एक्सरे फैला देते हैं ना कि हम भाई फलां पोस्ट पे लग गए थे, हमने ज्वाइन नहीं की, या हम डीएसपी लग गए या एसपी लग गए, इस टाइप के नहीं, ओरिजिनल की बात कर रही हूँ। उस टाइम पे फोर्थ रैंक लाना तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। और जब वो फोर्थ रैंक पर आ गए तो ये क्लियर हो गया कि सुभाष चंद्र बोस में कोई, इसमें कोई दो राय है ही नहीं कि ये बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट है पढ़ाई लिखाई में। ये मल्टी टैलेंटेड थे, ओरेटर बहुत अच्छे थे। जब बोलते थे ना तो कितनी भी बड़ी भीड़ हो तुरंत सब इनकी तरफ अट्रैक्ट होकर इनकी बातों को सुनने लग जाते थे। तो बहुत अच्छे ओरेटर थे, वक्ता, वक्ता बोलते हैं हिंदी में, और बहुत ही बढ़िया स्टूडेंट लाइफ में एक स्टूडेंट रहे। और अब देखो सिविल सर्वेंट में लिस्ट में फोर्थ रैंक पर टॉपर्स में इनका नाम आया। ये वापस आए, वापस आने से पहले ही इनका मन बन गया कि बेशक मेरा रैंक फोर्थ आया लेकिन मैं ये नौकरी करना नहीं चाहता दिल से। क्यों? क्योंकि मुझे ये नौकरी इसलिए पसंद नहीं है आ, क्योंकि ये नौकरी कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों की चाकरी से जुड़ी हुई लगती है। यानी मैं कितना ही बड़ा अफसर बन जाऊंगा, फाइनली मैं कहलाऊंगा अंग्रेज़ों के अंडर काम करने वाला, और मुझे अपने भारत में भारत के अंडर काम करना है, ना कि अंग्रेज़ों की सरकारी नौकरी मुझे चाहिए। जिस चीज़ के लो, लोग मरते थे कि किसी तरह बच्चे का नंबर आ जाए, जिसको लोग कहा करते थे कि अगर ये नौकरी मिल गई ना तो स्वर्ग की नौकरी है ये, तुम स्वर्ग में तुम जाके बैठ गए अगर तुम सिविल सर्वेंट बन गए, क्योंकि इतने बड़े बड़े सरकारी बंगले, इतनी सुविधाएं, उस टाइम में सिविल सर्वेंट ये मान लीजिए लोगों के लिए भगवान का दर्जा था। और ये आदमी एक यंग सा लड़का, कोई बहुत उम्र तो है नहीं, 1897 का तो बर्थ है, कितने साल के हुए, तेईस साल का एक लड़का जिसके सामने बड़ा भविष्य पड़ा है, सुनहरा भविष्य जिसके सामने खड़ा है, और उसने अपनी मेहनत से वो अचीव किया है। वो कह रहा है कि मुझे ये नौकरी नहीं करनी क्योंकि ये अंग्रेजों की चाकरी है। सबने कहा पागल हो गया है, दिमाग खराब है, क्यों इतनी बढ़िया नौकरी छोड़ना चाहता है। लेकिन इन्होंने अपने मन की सुनी, अपनी माँ प्रभावती देवी जी को लेटर लिखा और कहा कि माँ मुझसे ये नौकरी बिल्कुल नहीं होगी, मैंने पिताजी की इच्छा पूरी करने के लिए कर तो दिया लेकिन मेरा मन नहीं है, और अगर मेरा मन नहीं है तो मैं इस काम को कर नहीं पाऊंगा, और जो मेरा मन है मैं देश के लिए कुछ करना चाहता हूं। तो माँ ने कहा बेटा जो, जो तेरे मन में आए ना तो वो कर, और मुझे गर्व है कि मेरा बेटा इंडियन सिविल सर्विसेज में सेलेक्ट होने के बाद अपने देश के लिए कुछ करना चाहता है। तो माँ का जब ये आ, बात इन्होंने सुनी तो इनको लगा कि बस मैं सही रास्ते पे हूँ। और फिर इन्होंने अपने गुरु थे इनके C R Das, C R Das को अपना गुरु मानते थे ये। सी आर दास, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी है ना, चितरंजन दास बहुत बड़े लीडर थे, परिवर्तनवादियों में से थे ये। जब कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन गांधी जी ने वापस लिया तो कांग्रेस के दो दल बने थे, एक कांग्रेस और एक कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी, जिसके बड़े लीडर थे सी आर दास। तो सी आर दास को अपना गुरु माना, इनको भी कहा कि मैं ऐसी नौकरी नहीं करना चाहिए। इन्होंने कहा बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ दो बेशक नौकरी, क्योंकि अंग्रेजों की चाकरी करने से देश कभी आजाद नहीं होगा। अब एक यंग एज का लड़का अपनी बढ़िया सबसे बेस्ट नौकरी पे लात मार देता है क्योंकि उसको देश की सेवा करनी है। और जब ये इंडिया आते हैं वापस, जैसे जब एग्ज़ाम पास हुआ था ना, एक छोटी सी घटना मुझे याद आ गई। जब एग्ज़ाम पास हुआ था तो घर आके जब पिताजी को बताया कि पिताजी मेरा सिलेक्शन हो गया, तो इनके फादर ने इनको एक घड़ी भेंट की थी, सोने की घड़ी थी वो। और फिर वो सोने की घड़ी बाद में मैं आगे कहानी में बताऊंगी कैसे इनसे छीन ली गई थी। तो यहाँ पे एक बड़ी अचीवमेंट पे पिताजी ने खुश होकर इनको एक सोने की घड़ी दी। लेकिन जब ये नौकरी छोड़ दी तो बहुत लोगों ने कहा भाई तूने गलती कर दी, जो भी है जैसा भी रहा। 1923, अभी देखो कुछ ही साल बीते हैं, ये सारा दौर वही चल रहा है, 19, 20, 22, 23 वाला। असहयोग आंदोलन वापस लिया गांधी जी ने चौरी चौरा हत्याकांड के बाद। इन्होंने, यंग लड़के हैं ये उस टाइम पर, इन्होंने भी कहा गांधी जी ने गलत किया। इस टाइम पर जब देश एक था, यूनिटी थी, तो सिर्फ 22 लोगों के जिंदा जलाना की घटना इतनी बड़ी नहीं माननी चाहिए थी और ये आंदोलन वापस नहीं लेना चाहिए था। खैर, काम करना था इनको, करने आ गए काम। 1923 में युवा कांग्रेस की जो कम, एक पूरी ब्रिगेड थी ना, उसके ये हेड बन गए, तो युवा कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए। फिर कांग्रेस में सचिव भी बने ये बाद में लेटेस्ट स्टेज में जाके, और धीरे धीरे कुछ महज कुछ सालों में ना ये कांग्रेस की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के मेंबर बन गए। यानी नेशनल लेवल पे एक छोटे सी एज के लड़के ने अपनी आइडेंटिटी खड़ी कर ली। कांग्रेस में एक बड़ी आइडेंटिटी के रूप में नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लोग देखने लग गए, जानने लग गए। 1925, 1925 में क्या हुआ, सुभाष चंद्र बोस जो है ना, इनको पकड़ लिया गया और इनको पकड़ के जेल भेज दिया गया। एक फेमस जेल मैं बहुत बार जिक्र करती हूँ, मांडले। ये जेल एक ऐसी जेल थी, आप ये मानो जो यहाँ लंबा टिक गया ना वो 100% ऐसी बीमारी से ग्रस्त होगा कि वो लाइफ लॉन्ग ठीक नहीं हो सकता। ये इतनी गंदी हालत थी इस जेल की, इतनी खराब परिस्थितियां थी। यहाँ जेल में हर तरफ सीलन रहा करती थी और कीड़े मकोड़े, मच्छर और बीमारियां और चूहे, खाना इतना खराब कि आदमी उसको खाएगा तो वो 100% बीमार होगा। एक आधे दिन रहना हो तो दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ सालों साल हमारे ऐसे वीरों को ये लोग भेज के और फिर कई कई साल तक यहीं डाले रखते थे, जिससे कि ये लंबी बीमारियों से ग्रसित हो जाएं। ऐसा ही हुआ सुभाष चंद्र बोस के साथ। और बोस यहाँ पे जब लंबे रह गए, क्योंकि 27-28 तक यहीं रहे थे, तो बोस को बीमारी पकड़ गई। और सुभाष चंद्र बोस जब यहाँ थे ना, तो कहते हैं टीबी की शिकायत स्टार्ट हो गई थी, ट्यूबरक्लोसिस। आज भी टीबी को भयानक बीमारियों में गिना जाता है कि इसमें अगर संभाला ना जाए तो क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है। उस टाइम मैं आज से 100 साल पुरानी बात कर रही हूँ। तो मांडले जेल ने काफी हद तक सुभाष चंद्र बोस की लंबी बीमारी का कारण थी ये जेल में जो ये गए थे। खैर, चीजें चलती रही। आ, इसी दौर में 25 में देखो, एक तो जेल में गए और इसी टाइम पर इनके जिसको एक गुरु मानते थे चितरंजन दास, इनकी भी डेथ हो गई। तो दो गड़बड़ की चीजें एक ही सन में हुई हैं, 1927 में, 25 में। 25 के बाद फिर ये धीरे धीरे वापस ट्रैक पे आ गई चीजें, रिहा हो गए, कांग्रेस के फिर से एक्टिव मेंबर बन गए, कार्यकारिणी में बड़े आदमी के रूप में इनका नाम फिर से आ गया।
1928 में याद करो एक सेशन हुआ था कलकत्ता में और मोतीलाल नेहरू की एक रिपोर्ट पेश की गई थी, नेहरू रिपोर्ट जिसको नाम दिया था। अगर आप पुराने सारी वीडियोस देख रहे हैं तो आपको ये बातें पता होंगी। 1928 के उस कलकत्ता सेशन का सारा जिम्मा सौंपा गया अधिवेशन का जो होने वाला था कलकत्ता में, कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन, इसकी सारी जिम्मेदारी सुभाष चंद्र बोस के कंधों पे डाल दी कि सुभाष तुम्हारा इलाका है, तुम मैनेज करो हर चीज को। गांधी जी आएंगे, नेहरू आएंगे, मोतीलाल नेहरू, सब लोग आएंगे, पूरे देश के कार्यकर्ता, तो तुम इसके जिम्मेदार हो, हर चीज की मैनेजमेंट तुम्हें देखनी है। और कहते हैं कलकत्ता अधिवेशन को बहुत बेहतर तरीके से सुभाष चंद्र बोस ने कंडक्ट कराने के जितने कोशिश की वो बहुत बेहतर थी, बहुत बढ़िया। यहाँ इन्होंने एक कांग्रेस पार्टी में ही एक कोर बना दिया था, मतलब इसके सदस्यों को लेके, जैसे एनसीसी होता है ना, नेशनल कैडेट कॉर्प्स, ऐसे ही एक कोर बना दिया था इन्होंने। आ, उस टाइम में जो यंग लड़के थे इनको लेके एक ऐसे संगठन सा बना लिया और उन सब ने, जैसे सुभाष चंद्र बोस आपके दिमाग में है तो वही सुभाष चंद्र बोस जो सैनिकों वाली वर्दी पहनना और वो बेल्ट लगाना और वो बैच लगाना और वो टोपी लगाना, वही सेम एक इन्होंने छोटा सा एक संगठन सा बना लिया। उसमें लगभग इन्होंने ये मान लो अस्सी सौ लड़के तैयार किए कि भाई तुम लोग एंट्री पे खड़े होगे और जैसे ही बड़े बड़े लीडर्स आएंगे उनको तुम्हें सल्यूट करना है और जय हिंद और इस तरह की बातें। मतलब जय हिंद का नारा तो खैर लेटेस्ट स्टेज का है, लेकिन ये जय हिंद से भी एक बात मुझे याद आई। ये जय हिंद आप देखो आज भी अगर आपको कभी मौका मिले, देहरादून में है हमारी मिलिट्री एकेडमी और पूना खड़गवासला में है एनडीए। मैं लकी रही, मुझे जाने का मौका मिला। एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी में हम लोग गए और यहाँ पे एक चीज़ जो देखी कि जितने लोग हैं, जितने लोग रास्ते में मिलते हैं, वो जो भी गाड़ी में जा रहा है, पैदल जा रहा है, साइकिल पे जा रहा है, इस एकेडमी के अंदर तो जितने कैडेट्स होते हैं ना जो एनडीए का कोर्स कर रहे होते हैं वहाँ, वो सब जितनी बार जो भी मिलेगा उसको जय हिंद का नारा देके संबोधित करते हैं। और ये इतना ज़्यादा मतलब एंथुजियास्टिक रहते हैं, इतने जोश से भरे होते हैं कि आपको मतलब ये लगता है कि यार अभी पाँच मिनट पहले यही सेम लड़का मिला था और पाँच मिनट बाद दूसरे मोड़ पर फिर वही मिलेगा, तो वो उसी जोश के साथ जय हिंद करेगा, जय हिंद साहब। तो बड़ा अच्छा लगता है सुन के। और ये नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष ने नारा इसलिए दिया, सुभाष सच में मन से सेना में जाना चाहते थे और सुभाष के अंदर वो उत्तेजना थी, वो उत्साह था, वो उमंग थी कि मैं कभी सेना में ऊंचे पद पे जाऊंगा। लेकिन फिर परिस्थितियां इस तरह की हुई कि वो सेना की चीजें पीछे रह गई और देश की क्रांति इनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंस रखने लग गई। खैर, वो मन की जो इच्छा थी, जो छोटा सा एक सपना था, उसको एक हल्का सा उस सपने को पूरा करने की एक छोटी सी कोशिश में इन्होंने 28 के कलकत्ता अधिवेशन में वो 80-100 लड़कों का एक छोटा सा वो बना दिया और जिसने क्या किया, एंट्री पे खड़े होकर जैसे ही बड़े नेता आते तो वो सल्यूट करते। तो जब ये एम एल नेहरू भी यहाँ आए तो कहते अच्छा इसके कमांडिंग ऑफिसर खुद बन गए, खुद इसके कमांडिंग ऑफिसर थे। और जैसे ही मोतीलाल नेहरू पहुंचे, जो कि रिपोर्ट जिनकी पढ़ी जानी थी, तो उनको भी खुद नेताजी ने आके सल्यूट मारा। और जब गांधी जी यहाँ आए तो फिर से सबने सल्यूट किया। उस सल्यूट पे गांधी जी ने कहा कि ये बंदरों की फौज तैयार करने की क्या ज़रूरत थी। मतलब गांधी जी को ये बात अच्छी नहीं लगी कि ये सैन्य स्टाइल में टोपी पहनाना, ये वर्दी पहनाना, ये इस तरह से, और ये सूट कोट और ये जैकेट और ये जिस तरह का सेना का रहन सहन टाइप का होता है, तो गांधी जी की इस बात से इन्होंने बुरा नहीं माना। एक तो बहुत यंग है, आप ये देखो 28 साल ये और 3 साल वो, तो गांधी जी की उम्र तो काफी हो गई ना गांधी जी और इनके अंदर लगभग 20 साल का अंतर था, तो 30 साल का, सॉरी लगभग 30 इयर्स का। तो गांधी जी कुछ भी कहते थे ये बुरा नहीं मानते थे और कोई बात नहीं, गांधी जी ने कह दिया कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोगों को गांधी जी का सैन्य संगठन का आभास हुआ कि गांधी जी नहीं, सॉरी नेताजी, कि नेताजी के अंदर कुछ इस तरह की चीज़ें हैं कि ये सेना से जुड़ी चीज़ों को प्रमोट करने में विश्वास करते हैं। 1928 का ये ठीक ठाक बीत गया, सबने, बहुत लोगों ने सराहना की, गांधी जी ने कह दिया भाई बंदरों की फौज क्यों तैयार की, चलो जैसे तैसे चीज़ें चल पड़ी। 1930 आ गया। 1930 में गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन और कलकत्ता की कमान दी गई सुभाष को कि सुभाष तुम संभालोगे सविनय अवज्ञा आंदोलन, कलकत्ता का पूरा बीड़ा सुभाष चंद्र बोस ने उठाया। अब सुभाष चंद्र बोस ने जब ये बीड़ा उठाया तो मान के चलो कि जेल होगी ही होगी, क्योंकि बड़े सारे लीडर्स जेल में गए थे। सुभाष चंद्र बोस भी जेल में भेज दिए गए 1930 में। फिर तबीयत बिगड़ गई वहाँ, वहाँ से फिर तबीयत, मैंने बताया ना मांडले जेल के बाद लगातार तबीयत बिगड़ती थी, वहाँ से रिहा कर दिए। 32 में फिर पकड़ लिए, फिर रिहा कर दिए। फाइनली जब तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई तो सुभाष चंद्र बोस 1933 में अंग्रेज़ों ने रिहा कर दिए कि जाके अपना ढंग से इलाज कराओ। सुभाष चंद्र बोस अमीर परिवार से हैं, पैसे की कोई कमी नहीं है, यूरोप चले गए इलाज कराने और तीन साल इन्होंने यूरोप में काटे। 1933 से 36 का जो दौर रहा, इसमें सुभाष चंद्र बोस विदेश में रहे, यूरोप में रहे। और कहते हैं यहीं रहते हुए उन्होंने समाजवाद के बारे में डिटेल से जाना और समझा कि समाजवाद का कॉन्सेप्ट क्या है। रशिया तो उस एक्सपेरिमेंट को पहले भी कर चुका था ना, 1917 की क्रांति, तो इन्होंने समाजवाद को करीब से देखा और समझा। और यहीं इनकी मुलाकात हुई अपनी होने वाली पत्नी से 1934 में। 1936 में ये वापस आते हैं, 37 में ये वापस, जैसे आवाजाही चलती रही, 37 में इनकी शादी होती है और 1942 में इनकी बेटी का जन्म होता है, अनीता बोस का। अनीता बोस को इन्होंने एक पार्टी बनाई थी, फॉरवर्ड ब्लॉक। फॉरवर्ड ब्लॉक ये कहती है कि ना ही इनकी शादी की घटना सच्ची है और ना ही इनकी पुत्री का जन्म, लेकिन लेकिन अनीता बोस की आइडेंटिटी को इंडिया में मान्यता है और बंगाल के बहुत सारे लोग आज भी उनको उतना ही महत्व देते हैं जितना कि सुभाष चंद्र बोस को देते थे। और खुद हमारे राष्ट्रपति, जो भी पीछे राष्ट्रपति थे ना, इनसे पहले वाले, क्या नाम था उनका, प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी, एक बुक लिखी गई थी सुभाष चंद्र बोस के ऊपर, तो प्रणब मुखर्जी ने उस बुक को आ, का विमोचन किया था। खुद इनकी बेटी आई थी, क्योंकि उस बेटी ने ही उसमें बहुत बड़ा योगदान दिया था। तो ये ये माना जाएगा कि हाँ, अनीता बोस जो है उनकी आइडेंटिटी को हम भी मानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1936, इसके बाद ये वापस आए, थोड़ी तबीयत ठीक हो गई यूरोप में इलाज कराने के बाद। जब ये वापस इंडिया आए ना 1936 में, तो देखो कई सालों से यूरोप में हैं, बाहर हैं, इतने सालों में लोग भूल भी तो जाते हैं ना काम क्या किया, लेकिन इनकी छाप इतनी बढ़िया थी कि 1938 में कांग्रेस के अधिवेशन में जब अध्यक्ष के पद का मुद्दा आया तो इनका नाम आया, सबकी सहमति से ये अध्यक्ष चुने गए। 1938 के अधिवेशन में ये अध्यक्ष के रूप में उभर के सामने आ गए। और जब ये अध्यक्ष बने तो इन्होंने स्पीच दी, और उस स्पीच में इन्होंने जो बातें बोली, इन्होंने कहा कि मैं गांधी जी की सारी बातों से सहमत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि देश की आज़ादी के लिए चाहे हम कितने ही अहिंसक तरीके से काम करें, लेकिन हमें सेना और संगठन की ज़रूरत होगी। जैसे ही सेना शब्द लिया तो गांधी जी थोड़ा सा, क्योंकि गांधी जी मैंने बताया कि 1928 में बंदरों की सेना से इस बात को उन्होंने आगे बढ़ाया था, तो सेना और संगठन जैसे ही गांधी जी ने सुना तो गांधी जी को लगा कि ये अध्यक्ष पद के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि जिस चीज़ को मैं अपनी यंग एज से लगातार लोगों के बीच में फैला रहा हूँ, बढ़ा रहा हूँ, ये तो उस चीज़ को तुरंत से हटा देगा। दोनों विचारधाराएं अलग थी, गलत कोई सा नहीं थे, लेकिन दोनों की विचारधारा अलग थी। 1938 के कांग्रेस अध्यक्ष यानी सुभाष चंद्र बोस को काम करने का मौका मिला, और इस बात से कहीं ना कहीं गांधी जी के मन में थोड़ा सा एक नेगेटिव इंपैक्ट चला गया। 1938 में इतना अच्छा काम किया सुभाष ने कि अगले साल 1939 में वापस से कांग्रेस के इलेक्शन में दोबारा से ये हुआ कि इस बार फिर कांग्रेस के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस बनेंगे। अब गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस को कहा, सुभाष तुम चुनाव नहीं लड़ोगे। तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा, चुनाव तो गांधी जी मैं लड़ूंगा। तो गांधी जी ने कहा, भाई अगर तुम चुनाव लड़े तो ये मान लो कि तुम्हारी जीत गांधी की हार है। ये बहुत बड़ी बात गांधी जी ने कही। इतना कहने के बावजूद भी सुभाष इलेक्शन में खड़े हुए और सुभाष चंद्र बोस यहाँ चुनाव जीत गए। कितनी बड़ी बात है देखना। सबको पता था कि ये चुनाव आर या पार की स्थिति है दो बड़े लीडर्स के बीच, गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस। और गांधी जी के मुंह से ये तक सुन लिया गया था कि अगर तुम जीते तो ये मेरी हार है। देश का इतना बड़ा लीडर, सबसे बड़ा मास लीडर, जिससे बड़ा जननेता आज तक नहीं हुआ, वो आदमी कह रहा है कि अगर तुम जीते तो ये मेरी हार है। तो ये बहुत बड़ी बात थी। गांधी जी खुद तो नहीं उठे इलेक्शन में, पट्टाभी सीतारमैया को खड़ा कर दिया। पट्टाभी सीतारमैया, साउथ इंडियन लीडर हैं, इनको खड़ा कर दिया। सबको पता था कि पट्टाभी का जीत हार मैटर नहीं करती, गांधी जी की जीत हार है ये। तो यहाँ ये दो लोग वर्सेस में हो गए, एक तरफ गांधी जी मान लो पट्टाभी का बस चेहरा है, और दूसरी तरफ है सुभाष चंद्र बोस। वोटिंग तो जन, उन्हीं लोगों को करनी थी ना जो कांग्रेस के मेंबर्स थे, और इसकी वोटिंग का जो रिजल्ट आया, सुभाष चंद्र बोस 203 वोट से जीत गए। 203 वोट उस टाइम मायने रखती थी, एक एक आदमी की वोट बहुत कीमती थी। 203 वोट से जीतना, तो ये जीत सुभाष चंद्र बोस की सीधी हार बन गई गांधी की। और महात्मा गांधी की इस हार से महात्मा गांधी बहुत दुखी हुए। और सुभाष चंद्र, जैसे ये सब चल रहा था ना, तुरंत ये सब सामने चल रहा है वहीं पंडाल में, तुरंत जो कार्यकारिणी परिषद थी कांग्रेस की ना, का, काम करने के लिए एक परिषद बनी हुई थी जिसमें देश भर के बेस्ट लोगों को चुना जाता था, और 14 मेंबर काम करते थे पूरे साल अध्यक्ष के साथ। तो कहते हैं जैसे ही ये जीते तो सबको लगा, जो ये मेंबर्स थे, कि ये तो गांधी की हार है। और गांधी जी के तो बहुत सारे लोग उस टाइम ये मान लीजिए कि भक्ति करते थे, गांधी जी ने जो कह दिया वो आंख बंद करके विश्वास करना है, इनकी टक्कर में कोई खड़ा हुआ है तो वो गलत है, ऐसा बहुत लोग मानते थे। अब 14 में से तुरंत वही हाथ के हाथ 12 ने अपना इस्तीफा पकड़ा दिया कि भैया ये लो, हमारा रिजाइन कर दिया हमने, हम काम नहीं करेंगे सुभाष चंद्र बोस के साथ। महज दो आदमियों के साथ सुभाष कितने दिन खींच लेते। सुभाष गए टेंट में जहां गांधी जी थे, टेंट लगते थे तब ना ऐसे, क्योंकि दो तीन दिन, चार दिन, पांच दिन बैठक होती थी। तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा गांधी जी आपको प्रॉब्लम क्या है, आप मुझे बताओ कि आपको दिक्कत क्या है। तो गांधी ने कहा सुभाष तुम्हारा रास्ता ना कांग्रेस का रास्ता नहीं है, और तुम अगर अपने रास्ते को बदलने को तैयार हो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। सुभाष ने कहा महात्मा गांधी जी आपकी बात से मैं सहमत हूं, लेकिन जिस बात को आप कह रहे हैं ना वो 1930 तक ठीक थी। क्यों? क्योंकि तब तक पूरी दुनिया में अहिंसा का पाठ पढ़ाया जा सकता था। लेकिन अब जब पूरी दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर की स्थिति बन रही है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1939 में स्टार्ट हुआ, तो ये तो है नहीं कि तुरंत बन पड़ा, वर्ल्ड वॉर की तो कंडीशन कई साल पहले से चलती है ना। तो यहाँ सुभाष कह रहे हैं कि जब पूरी दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के इतना ज्यादा शोर शराबा है तो आपकी इस अहिंसा के पाठ को कौन पढ़ेगा, और ये कोई लॉजिक नहीं है इस टाइम पर। गांधी जी ने कहा कुछ कहो लेकिन मैं तुम्हारे रास्ते से सहमत नहीं हूं और कांग्रेस तुम्हारा साथ नहीं देगी। तो इन्होंने कहा ठीक है फिर भाई मैं अलग होके काम कर लेता हूँ। गांधी जी ने ये नहीं कहा एक बार भी कि तुम रुक जाओ क्योंकि देखो तुम चुन के और जीत के आए हो। और गांधी जी ने कहा कि अगर तुम अपने रास्ते पे चल के इंडिया को आज़ाद करा पाए तो सबसे पहले तुम्हारी पीठ थपथपाने मैं आऊँगा, यानी तुम यहाँ से जाओ, अपना रास्ता कुछ अपनाओ, हमें कोई मतलब नहीं है, भाई डिस्टर्बेंस ना क्रिएट करो। तो पट्टाभी सीतारमैया की हार गांधी जी की हार थी, और गांधी जी की इस हार पर सुभाष चंद्र बोस का बड़प्पन देखो, जीतने के बाद एक सीट को छोड़ देना ये बहुत बड़ी बात है। और इससे भी बड़ी बात जानते हो क्या हो, क्या है? गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस में गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस के रास्ते में बहुत बार रोड़े अटकाए, लेकिन सुभाष चंद्र बोस ना तो गांधी जी से कभी चिढ़े और ना ही कभी उनको बुरा भला कहा। उन्होंने हमेशा ये कहा कि मेरे और गांधी जी के बीच में मतभेद है, लेकिन हमारे मन अलग नहीं है, हम दोनों का टारगेट है इंडिया की आज़ादी। जो ये है ना अपने सुभाष चंद्र बोस, इनके बड़े भाई ने भी कहा था कि भाई तुम क्यों इतने पागल हुए जाते हो, गांधी जी ने तुम्हारा किया ही क्या है और उन्होंने तुम्हारा क्या बुरा नहीं करने में कसर छोड़ी। तो उन्होंने कहा था आप गलत समझ रहे हैं, मेरी और उनकी कोई लड़ाई नहीं है, हम दोनों का विजन अलग है। अब एक मोटी सी बात बताऊं, इन दोनों में अंतर क्या था। जैसे इस लेक्चर के बाद कुछ लोग होता है, हो सकता है सोचें कि गांधी जी गलत है। गांधी जी गलत बिल्कुल नहीं थे, इस बात को सभी लोग समझो। ये दो विचारधाराएं हैं, एक गांधी जी की और एक नेताजी की। गलत इनमें से कोई सा नहीं है, दोनों का टारगेट भी एक है, इंडिया की आज़ादी। बस अंतर क्या है, दोनों का लक्ष्य बहुत पवित्र है। गांधी जी का लक्ष्य भी भारत की आज़ादी है और नेताजी का लक्ष्य भी, लेकिन नेताजी कहते हैं एक पवित्र लक्ष्य तक पहुंचने के लिए मैं साधन कोई भी अपना लूंगा, चाहे मुझे हिंसा करनी पड़े, चाहे मुझे अंग्रेजों की हत्या करनी पड़े, मुझे बिल्कुल भी इस बात में कोई दो राय नहीं है कि मैं कुछ भी कर सकता हूं अपने देश, अपनी मिट्टी की आज़ादी के लिए। गांधी ने कहा लक्ष्य पवित्र होना तो है ही ज़रूरी, लेकिन इसके साथ साथ तुम जिस साधन से अपना ये प्राप्त करो ना, वो भी पवित्र हो, यानी सत्य, अहिंसा, सत्याग्रह। दोनों का लक्ष्य एक है, टारगेट एक है, आजादी। लेकिन गांधी कह रहे हैं आजादी भी तरीके से आएगी। तो ये कह रहे हैं भैया तरीका अब अब नहीं चलेगा, अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम है, ये मेन टाइम है, मारो इन अंग्रेजों को, भगाओ यहाँ से। सेकेंड वर्ल्ड वॉर पे भी विचारों में देखो कितनी कितना ज्यादा अंतर था। इस बात को बहुत ध्यान से समझना। सेकेंड वर्ल्ड वॉर इस टाइम पर तीन बड़े नेताओं के विचारों को देखो जरा, क्योंकि हिस्ट्री को ना समझना बहुत जरूरी है कि कौन क्या सोच रहा था। गांधी जी कहते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर में दो गुट बट गए थे, एक मित्र राष्ट्र और एक ये जर्मनी, इटली और जापान। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में स्टार्टिंग जो थी ना, इसमें जर्मनी हावी रहा था ब्रिटेन और अमेरिका, ब्रिटेन के ऊपर। अमेरिका तो खैर 41 में आया, ब्रिटेन और फ्रांस के ऊपर। तो गांधी जी ने कहा बेचारे हमारे दुश्मन, भाई ब्रिटिशर्स को अगर हम दुश्मन मान लें, बेचारे हमारे दुश्मन परेशान हैं, दुखी हैं, और दुश्मन पर बुरे टाइम में कभी वार नहीं करना चाहिए। ये गांधी जी की फिलॉसफी है कि दुश्मन पर अगर बुरा टाइम हो तो उन पे वार मत करो, उन बेचारों का साथ मत दो, लेकिन वार भी मत करो, ये तुम्हारी मर्जी है। तो यानी गांधी जी को हमदर्दी हो रही है किसके साथ, ब्रिटेन के साथ, क्योंकि इनका समय अच्छा नहीं चल रहा, भाई इनके ऊपर अटैक हो रहा है ना और ये हार रहे हैं। तो गांधी जी कह रहे हैं कि दुश्मन के ऊपर बुरे टाइम में कभी वार नहीं करना चाहिए, ये इनकी फिलॉसफी है।
सुभाष चंद्र बोस क्या कहते हैं, नेताजी के नाम से बात करते हैं। नेताजी, नेताजी कहते हैं कि जब दुश्मन का टाइम बुरा हो ना तो सही टाइम होता है वार करने का। क्यों? क्योंकि इस टाइम जर्मनी उनकी बहुत बढ़िया तरीके से चारों दिशाओं में उनको बहुत बुरी तरीके से लताड़ रहा है, उनको पीछे करता जा रहा है और हर जगह फ्रंट पे आगे आता जा रहा है। यानी ब्रिटिशर्स डर रहे हैं, दब रहे हैं, हार रहे हैं। ये सही टाइम है, मौका है, इनको इंडिया में इतना दबाव, इतना डराओ, इतना दुखी कर दो कि यहाँ से भाग जाएं। यानी मौके का फायदा उठाओ ना। अंग्रेज यहाँ 200 साल से हमें भी तो दुखी कर रहे हैं, अब जब इनके सिर पे बला आई है तो हम क्यों ना फायदा उठाएं। यानी नेताजी कह रहे हैं कि इस टाइम का फायदा उठाओ ना, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का। आपस में लड़ रहे हैं, कमजोर पड़ रहे हैं, इसी टाइम तो अटैक करना चाहिए। अगर हम अब चूक गए तो फिर ये अंग्रेज जैसे ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर से फ्री होंगे ना तो ये इंडिया को कभी आजाद नहीं करेंगे। ये नेताजी का पॉइंट ऑफ व्यू है। यहाँ एक और बड़े लीडर हैं जवाहरलाल नेहरू। इनकी बात क्या थी, इन्होंने कहा ना इनके फ़ायदा उठाने का टाइम ना नुकसान करने का, तटस्थ बैठे रहो, चुपचाप तमाशा देखो, जो होगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो मरेंगे जिएंगे बाद में देख लेंगे। यानी गांधी जी तो कह रहे हैं मुझे बड़ा दुख है, मेरी एक तरह से सिंपैथी है अंग्रेजों के साथ। ये कह रहे हैं फ़ायदा उठा लो, टाइम है, मौका है, इनको भगा दो यहाँ से। ये कह रहे हैं तटस्थ बैठे रहो, हाथ पे हाथ रखे रहो, लड़ेंगे मरेंगे, जो होगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद हम अपने आप देख लेंगे। तो तीनों की विचारधाराएं अलग हैं। अब इनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इनको हटाते हैं। ये दो उल्टी बातें कर रहे हैं, दोनों का लक्ष्य है भारत की आज़ादी, लेकिन गांधी कह रहे हैं ये टाइम नहीं है आज़ादी के लिए लड़ने का, और ये कह रहे हैं यही टाइम है आज़ादी के लिए लड़ने का। अंग्रेजों को पता चल गया कि ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस हमारे खिलाफ प्लानिंग करेंगे, तुरंत से इनको गिरफ्तार कर लिया। यहाँ इनको गिरफ्तार कर लिया। 1940 की घटनाएं हैं ये, 1940 की। 38 39 में तो कांग्रेस के सेशंस हुए थे ना, 40 में गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार करके जेल में बंद। अब निकालेंगे नहीं, अंग्रेजों को क्या जरूरत है निकालने की। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भूख हड़ताल कर दी और भूख हड़ताल में तबीयत बिगड़ने लग गई। जबरदस्ती वही भगत सिंह वाले किस्से जो आपने देखे होंगे, जबरदस्ती खाना खिलाने की कोशिश, इन्होंने नहीं खाया, चौदह दिन की हड़ताल, तबीयत रोज बिगड़ रही है। तो जो अंग्रेज अधिकारी थे, आला अफसर, इन्होंने कहा अगर सुभाष जेल के अंदर मर गए ना तो फिर क्रांति आ जाएगी, क्योंकि इंडिया बहुत ज्यादा प्यार करता था सुभाष चंद्र बोस को, तो इसलिए जिंदा सुभाष हमारा उतना नहीं बिगाड़ पाएगा जितना मरा हुआ सुभाष बिगाड़ देगा। ये इनके शब्द थे। तो उन्होंने कहा इसको रिलीज कर दो। तो सुभाष चंद्र बोस को 1941 आते आते, 40 के एंड आते आते ये हो गया कि रिलीज कर देंगे। 1940 में सुभाष चंद्र बोस ने जो ये सब काम किए, इनसे ये तो हो गया था कि सुभाष गड़बड़ कर सकते हैं, तो अंग्रेजों ने आज़ाद कर दिया, घर भेज दिया, लेकिन घर के बाहर सीआईडी की पहरेदारी बैठा दी कि कुछ भी करेगा, कोई इसके साथ मीटिंग होती है, कोई ये प्लानिंग करता है, तो सब कुछ अंग्रेजों को पता रहे। उस प्लानिंग में बीत गए कुछ दिन, सुभाष चंद्र बोस आराम से, ठीक है भैया बीमार थे, ज़्यादा तबीयत खराब हो गई थी, बुरा हाल था, इसलिए घर पे आराम करते रहे। लेकिन जैसे ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर की खबरें आती रही, सुभाष चंद्र बोस एक्टिव हो गए।
और उनको लगा कि ये टाइम मेरा घर आराम करने का नहीं है, ये टाइम है मेरी लड़ाई करने का। और सुभाष चंद्र बोस ने 1941 की स्टार्टिंग में, जनवरी में, किसी को कानों कान खबर नहीं हुई, इनके घर वालों को भी सबको नहीं पता चला, अपना भतीजा, इनका भतीजा अब तक जवान हो चुका था, सुभाष चंद्र बोस ने अपने भतीजे शिशिर बोस को कहा कि तुम्हें गाड़ी चलानी आती है? उसने कहा हाँ चाचा आती है। तो बोले ठीक है। गाड़ी इनके पास बहुत पहले से थी, बहुत अमीर खानदान से हैं ये, मैंने बताया जब लोगों के पास साइकिल नहीं थी इनके घर में गाड़ी थी। तो सीआईडी के पहरे के बाद भी ये आ, अपने घर से अपने भतीजे की हेल्प लेके और रात में रातों रात चले गए। और रात में ये जाके एक जियाउद्दीन नाम के एक आदमी का इन्होंने भेष धारण किया और वहां से, अच्छा ठीक है, क्लास बता रहे हैं बहुत लंबी हो गई है, अभी तो कहानी शुरू हुई थी, तो चलो एक काम करते हैं, इसको दो पार्ट्स में पढ़ाऊंगी फिर मैं। आज मैंने इंडिया तक का सफर बता दिया आपको कि इंडिया में सुभाष चंद्र बोस कैसे जन्मे, कहाँ जन्मे, उनकी माताजी कौन, इनके पिताजी कौन, कैसा इनका बैकग्राउंड, कितने इंटेलिजेंट थे, और फिर कैसे ये इंडिया में राजनीति में एंट्री हुई और कैसे एग्जिट करना पड़ा। इसके बाद का सेकंड पार्ट अब स्टार्ट होने वाला था, जो सर बता रहे हैं कि टाइम ज्यादा हो जाएगा क्योंकि अभी लगभग ये मान लो पचास मिनट की क्लास और है, तो हम लोग उस क्लास को बाद में पढ़ लेंगे। सेकंड पार्ट, इसके दो पार्ट बनाऊंगी फिर मैं, तो एक काम करती हूँ रिवीजन दे देती हूँ फाइव टेन मिनट्स का, उससे सारी चीज़ें आपको दोबारा से समझ में आ जाएंगी। ठीक है, आधी कहानी पढ़ ली हमने, आज तक का इंडिया में योगदान क्या था। चलो जल्दी से रिवीजन देते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जन्म 23 जनवरी 1897 को कटक में हुआ, उड़ीसा में है कटक, ओडिशा जिसका आज नाम है, लेकिन तब ये बंगाल का ही हिस्सा था। माँ का नाम था प्रभावती देवी और पिताजी का नाम था जानकी नाथ बोस। वकालत करते थे, जाने माने अच्छे घराने से थे ये। प्रभाव इनके ऊपर था स्वामी विवेकानंद जी का। पंद्रह साल तक की उम्र आते आते सारी किताबें पढ़ ली, जहां जहां लिखा था विवेकानंद जी की हिस्ट्री के बारे में, और श्री अरबिंदो घोष का, साउथ इंडिया में जो बहुत एक्टिव थे। पंद्रह साल में विवेकानंद जी पर साहित्य पढ़ डाला था सारा। बीए में कलकत्ता यूनिवर्सिटी में सेकंड टॉपर रहे फिलोसफी के। पिता का सपना था कि उस टाइम पे इंडियन सिविल सर्विसेज में जाएं और सपना पूरा किया पिताजी का। 1919 में लंदन गए, 20 में एग्जाम दिया, फोर्थ रैंक आया। अंग्रेजों के देश में जाके उन्हीं की लिस्ट में चौथे नंबर पे टॉपर्स में खड़े थे सुभाष चंद्र बोस। 1923 में अखिल भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष बने, क्योंकि यंग थे ना तो युवा कांग्रेस के। बंगाल कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी भी बन गए ये। नेक्स्ट, असहयोग आंदोलन की वापसी जब गांधी जी ने कर दी तो ये नाखुश हो गए, इन्होंने कहा ठीक नहीं किया। सी आर दास इनके गुरु, उन्होंने भी तो स्वराज दल बनाया था नाखुश होके ही। सी आर दास कलकत्ता नगर पालिका के मेयर चुने गए थे, तो कलकत्ता के एरिया में सी आर दास का बहुत बड़ा नाम था। उन्होंने बोस को अपना हेल्पिंग हैंड बनाया, बोस को उन्होंने अपने अंडर रख के उनकी मदद ली।
1925 में नेताजी मांडले जेल भेज दिए गए। मांडले की स्थिति बहुत खराब, बीमारियां लगती थी। सी आर दास की डेथ भी हो गई, तो 25 अच्छा नहीं रहा इनके लिए। सी आर दास के उत्तराधिकारी बन गए सुभाष चंद्र बोस। सी आर दास को अपना गुरु भी मानते थे। 1927 में जेल से रिहा हुए, तबीयत खराब हुई तो अंग्रेजों ने छोड़ दिए। कांग्रेस के सचिव बन गए, सेक्रेटरी। पहले युवा वाली ब्रिगेड के बने थे, अब कांग्रेस के बन गए। राष्ट्रीय कार्यकारिणी में पहुंच गए, नेशनल लेवल के लीडर्स में आ गए। कितनी यंग एज में देखो, 19 में तो ये पढ़ने गए, 20 में एग्जाम पास हुआ, और देखो 23 से 27 इतने कम टाइम में ये देश में जानी मानी हस्ती बन गए, कांग्रेस के बड़े आदमी बन गए। 28 में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ, जहां वो बंदरों की सेना कह के संबोधित किया था। आयोजक नेताजी थे, अध्यक्षता कर रहे थे मोतीलाल नेहरू। कांग्रेस स्वयं सेवक कोर, सैन्य तरीके से उन्होंने वो सलामी देना और वो सब चीजें कि भाई ये लगे कि हाँ सेना खड़ी है। 1930 में कलकत्ता में सविनय अवज्ञा आंदोलन का सारा दारोमदार इनके कंधों पर आया, तो इसको लीड किया। गिरफ्तार हुए, जेल से चुनाव लड़े मेयर की पोस्ट के लिए, और देखो जेल से पर्चा भरा इन्होंने, और जनता के बीच में इतने फेमस थे कि जेल से पर्चा भरने के बावजूद कोई उस तरह में कैंपेनिंग तो हुई नहीं होगी, फिर भी ये मेयर चुने गए। तो कितनी बड़ी बात है, लोगों को देखो कितना पसंद करते थे लोग इनको कि ये जेल से पर्चा भर के भी मेयर बन गए। पहले इनके गुरु मेयर थे सी आर दास, जिन्होंने इनको अपने अंडर रख के काम करवाया था। अस्वस्थता के चलते रिहा करने पड़े, 32 में फिर पकड़ लिए, फिर रिहा, यानी ये बार बार जेल में जाना, फिर बीमार होना, फिर जेल में जाना, तो परमानेंटली शरीर में गड़बड़ आ गई, टीबी हो गया था इनको। 1933 से 36 में नेताजी यूरोप में रहे, वहीं इलाज करवाया, यहीं इनको इनकी वाइफ जो थी वो मिली थी, एमिली नाम था उनका। यूरोप में समाजवाद को गहराई से समझा। जैसे ऐसे लोगों को ना पढ़ने का भी बड़ा शौक होता है, तो क्रांतियों के बारे में पढ़ना, देशों के बारे में पढ़ना, नेताओं के बारे में। याद होगा भगत सिंह भी फांसी पर जब ले जा रहे थे तो उस टाइम किताब पढ़ रहे थे। तो ऐसे ऐसे लोगों को किताबों का खास लगाव जुड़ाव होता है। 1934 में एमिली से मिले, इनकी भावी पत्नी है, और फिर 37 में जाके इनकी शादी हुई। 1937 में शादी, 42 में इनकी बेटी अनीता का जन्म हुआ। लेकिन इनके खुद के फॉरवर्ड ब्लॉक ने माना कि इन्होंने ना तो शादी की थी और ना ही इनकी कोई बेटी थी। 1938 में हरिपुरा अधिवेशन हुआ, हरिपुरा आपके गुजरात में पड़ेगा, नेताजी इसके अध्यक्ष बन गए। 1933 से 36 बाहर यूरोप में थे, तब भी इतना प्रभाव था, लोग इनसे इतना इंप्रेस थे कि 38, अभी डेढ़ साल तो हुआ है वापस आए और ये अध्यक्ष बन गए। एक सेना संगठन की आवश्यकता, जैसे ही सेना शब्द सुना गांधी जी के कान खड़े हुए और गांधी जी को लगा कि ये लड़का दोबारा अध्यक्ष नहीं बनना चाहिए वरना कांग्रेस का रुख मोड़ देगा। ये वक्ता थे ही बहुत बढ़िया। 1938 सेकेंड वर्ल्ड वॉर का बैकग्राउंड तैयार हो गया। अब ये था कि कभी भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो जाएगा, तो नेताजी ने क्या कहा, सही समय आ गया, क्योंकि अब ब्रिटेन लड़ाई में उलझेगा और जब ये लड़ाई में उलझेगा तो हम भी इस पे वार करेंगे और इसको यहां से दफा करेंगे। गांधी जी ने कहा सही समय नहीं है, क्योंकि दुश्मन के ऊपर बुरे समय में कभी वार नहीं करना चाहिए। विजन का फर्क है दोनों का।
नेक्स्ट देखिए, दुश्मन की परेशानी का गलत फायदा मत उठाओ, ऐसा गांधी जी कहते थे। ये क्या कहते थे, जिस टाइम वो दुखी है ना उसी टाइम उसको वार करो दुश्मन को। आज नहीं करना चाहिए क्योंकि आज ऐसा कोई किसी का दुश्मन नहीं है, तब अंग्रेज हमारे दुश्मन थे। नेताजी कहते हैं लक्ष्य पवित्र हो, साधन चाहे हिंसक हो, बेशक मारने पड़े, हत्या करनी पड़े, हम मारेंगे। गांधी जी कहते हैं लक्ष्य के साथ साथ साधन भी पवित्र हो, सत्य अहिंसा सत्याग्रह से आजादी लाई जाएगी, ये गांधी जी का कहना था। 1939 त्रिपुरी अधिवेशन हुआ, त्रिपुरी आपके एमपी में पड़ेगा, मध्य प्रदेश में। नेताजी 203 वोट से जीते। इस अधिवेशन में गांधी जी एंटी थे और गांधी जी ने कहा था तुम इलेक्शन में मत खड़े हो, लेकिन फिर भी नेताजी खड़े हुए। और नेताजी ने जब पूछा तो गांधी जी ने कहा तुम्हें कांग्रेस के रास्ते पे अगर चलने में दिक्कत है तो अलग हो जाओ, छोड़ दो कांग्रेस। कार्यकारिणी ने इस्तीफा दे दिया क्योंकि बहुत सारे लोग गांधी जी को बहुत बड़ा नेता मानते थे और थे भी गांधी जी, नो डाउट। नेहरू तटस्थ रहे। अब एक चीज देखो ध्यान से, ये नेहरू और जो ये सी आर दा ये है ना अपना नेताजी, ये दोनों लगभग हम उम्र हैं। नेताजी का जन्म हुआ है 1897 में और नेहरू जी हैं 1889 के, तो लगभग एक उम्र के ही हैं, कुछ सालों का अंतर है। दोनों युवा लीडर कहलाते थे, कांग्रेस के दोनों जवान लीडर्स थे। लेकिन नेहरू जो है ना, ये बहुत, ये कह लो कि पॉलिटिकल बुद्धि इनमें बहुत थी। जब जब गांधी जी के एंटी कोई बात करनी होती थी तो ये तुरंत सीधे हाथ पे हाथ रख के खड़े हो जाते, कभी एंटी नहीं बोलते थे। जबकि ये थे बहुत ज्यादा फक्कड़ किस्म के कि गांधी जी गलत हैं तो मैं बोलूंगा। गांधी जी से बुरा कभी नहीं बने ये, ऐसा नहीं कि गांधी जी की बुराई की, गांधी जी को हमेशा राष्ट्रपिता का दर्जा दिया, लेकिन गलत को गलत बोलने की हिम्मत रखते थे सुभाष चंद्र बोस। वो ये नहीं थे कि गांधी जी हैं तो मैं कुछ ना बोलूं, जबकि नेहरू जी ने कई जगह पे ऐसा किया कि वो शांत खड़े रहे जबकि वो बोलना चाहिए था उनको, जो गलत दिखता था। चलिए, नेहरू तटस्थ रहे, आर पार की लड़ाई हो गई। और कहते हैं यहीं पे नेहरू जी और सुभाष चंद्र बोस नेताजी के मन में खटास पैदा हो गई थी। देखो, कारण तो था गांधी जी के साथ जो विजन था, लेकिन जो खटास पैदा हुई वो नेहरू जी के साथ इसके बाद थी। 1939 में अब अलग हो ही गए, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक बना दिया। इसके बाद 1 सितंबर 1939 जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत मानी गई, जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण। और पोलैंड के आक्रमण को फिर जवाब दिया इंग्लैंड, ये ब्रिटेन और फ्रांस की कार्यवाही ने। गांधी जी ने कहा मित्र राष्ट्रों के प्रति मुझे सहानुभूति है, मतलब मैं ब्रिटेन के प्रति सहानुभूति है, मुझे सिंपैथी है। नेताजी कह रहे हैं अंग्रेजों की परेशानी हमारे लिए मौका है, आज जब ये दुखी हैं, परेशान है, मौका है, मारो इनको, भगाओ यहाँ से। नेहरू जी क्या कह रहे हैं, तटस्थ रहना उचित है, तमाशा देखो, लड़ेंगे मरेंगे, जो होगा उसके बाद देख लेंगे। नेताजी कोई कदम ना उठाएं, जेल में बंद कर दिए गए। अंग्रेजों को लगा नेताजी कहीं कोई गलत कदम उठा के हमारे खिलाफ कुछ कर दे, तो जेल में बंद कर दिए। भूख हड़ताल की जेल में 1940 में, तबीयत खराब हुई, घर में नजर बंद कर दिए गए, घर में वो सीआईडी का बाहर पहरा। लेकिन 1941 में भतीजे शिशिर बोस की मदद से ये अपने घर से ही अंडरग्राउंड हो गए, किसी को पता ही नहीं चला। और बाकी जो चीज़ें हैं इनको कल पढ़ाऊंगी, क्योंकि एक लंबी कहानी है कि भारत से बाहर जाके ही तो इन्होंने बहुत एनर्जी के साथ काम किया था और फिर आज़ादी के लिए एक बहुत बहुत बड़ा योगदान नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया। उम्मीद करती हूँ सभी लोगों को ये कहानी बहुत अच्छी भी लगी होगी, मुझे तो पढ़ के कम से कम बहुत अच्छी लगी थी और सभी की समझ में भी आ गई होगी। ठीक है, चलिए इसके सेकेंड पार्ट में कल क्लास में आगे जानेंगे इनका सफर कैसे कैसे आज़ादी तक के रास्ते पर पहुंचा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.